जोहार तो स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel Brijit vlogs में। तो अभी रात के बज रहे हैं साढ़े बारह और अभी तक हम जो है जाग रहे हैं। अभी तक जो है आधा से अधिक लोग जो है रात का साढ़े बारह बजे तक सो ही जाते होंगे। तो लेकिन अभी जो है हम जाग रहे हैं और हम मेरे पीछे जो इतना सामान बिखरा हुआ है, इधर भी इधर भी, इधर इधर, सारा रूम में जो है सामान बिखरा हुआ है। तो ये कोई और नहीं बल्कि हम ही ऐसा बिखार के रखे हैं। बिखेरने का कारण है कि आइए जानते हैं कि हम क्यों बिखार के रखे हैं ऐसा। तो पाँच छः दिन पहले से जो है मेरे रूम में एक chuchundar आके डेरा बसा के रख रहा था, मतलब अपना डेरा बसा दिया था। वो आके यहाँ पे रहता था, पोटी भी कर देता था। तो उसका पोटी जो है स्मेल करता है ना, तो फिर हम उसको साफ़ किए। दो तीन दिन तो ऐसे ही लगातार झाड़ू करके साफ़ हो गया। तो फिर साफ़ होने के बाद भी जो है उसका पोटी जो है ना, वो उसका स्मेल ही नहीं जाता था। तो फिर मेरा भाई बोला कि इतना ज़्यादा स्मेल कर रहा है, ज़रूर कुछ हुआ होगा। तो फिर हम बोले कि ठीक है, एक दिन फुर्सत में साफ़ करते हैं। पता नहीं किधर किधर कोना कोप कोपचा सब में शायद वो पोटी कर दिया, तो उसको साफ़ करेंगे। तो फिर एक दिन कुछ ज़्यादा ही स्मेल करने लगा, कुछ कोई चीज़ जानवर या फिर चूहा सब मर जाता है तो कैसे स्मेल करता है, जस्ट वैसे ही स्मेल करने लगा था, गंध आने लगा था बहुत ही ज़्यादा। तो मंडे को जो है फुर्सत में थे तो सोचे कि साफ़ कर लेते हैं। तो उस दिन पूरा साफ़ सफाई किए, तो देखे सामान वामान हटा के, तो देखे कि वहाँ पे chuchundar जो है ना बच्चा दिया था। तो दो को बच्चा था शायद उसका, तो दोनों बच्चा सामान से दबा दब गया होगा और दोनों बच्चा लोग मर गया। और फिर वो लोग का जो बॉडी है वो सड़ गया। सड़ने के बाद उसमें पिल्लू यानी कि कीड़ा छोटा छोटा इतना सारा हो गया था, देखने में इतना घिनौना लग रहा था, छी। पर क्या करे, कोई तो साफ़ नहीं ना कर देगा। तो फिर साफ़ सफाई किए, पूरा रूम पोछा लगाए, धोए। फिर सफाई करने के बाद भी जो है उसका स्मेल जा ही नहीं रहा था। अभी भी थोड़ा थोड़ा स्मेल आता ही है, लगता है कि वो और पोटी कर दिया है। तो फिर आज तो मेरा भाई लोग घर गया हुआ है, तो रूम में हम अकेले हैं। तो खाना वाना खा के बस बैठे हुए थे, तो फिर वो chuchundar जो है वापस से आया। दरवाज़ा खुला हुआ था तो वापस से आया और फिर अंदर घुस गया। अंदर घुसते हुए हम उसको देख लिए। हम सोचे कि अब दरवाज़ा बंद करके उसको मारेंगे और हम दरवाज़ा भी बंद कर दिए, पर उसको मार ही नहीं पाए। वो बार बार बच के भाग जा रहा था और कोना सा में घुस जा रहा था। तो फिर उसको पूरा ढूँढने का प्रयास किए, पर वो मिला ही नहीं। फिर बाहर आ, आंटी के पास गए और आंटी को बोले कि जो चूहा मारने वाला गम आता है वो दीजिए। तो फिर वो आंटी हमको चूहा मारने वाला गम ला के दी। फिर हम वो उसके लिए बिछाए, यानी कि जाल, उसको मारने का प्लानिंग की कि आज रात हम उसको मार के ही दम लेंगे। फिर वो गम हम लगा दिए। उसके बाद उसका निकलने का, कोना से निकलने का वेट करने लगे, पर वो साला निकलता ही नहीं है। वो भी चालाक, हम भी चालाक, हम दोनों चालाक और हम दोनों ही एक दूसरे का वेट कर रहे हैं कि कौन सबसे पहले निकलेगा, वो निकलेगा और मैं वार करूँगी और फिर वो मेरे से बचेगा। तो फिर बस ऐसे ही इंतज़ार करते करते रात का बज गया है साढ़े बारह और अभी तक वो इधर उधर खड़खुड़ खड़खुड़ करता है। हम उधर जाते हैं पर वो साला जान बचा के भाग जाता है। अब हम सोच रहे हैं कि निकलेगा तो उसको ज़रूर मारेंगे। तो देखते हैं उसको कब तक मार पाते हैं। अगर आज हम नहीं मार पाए तो कहीं कल आके हमको ना मार दे या फिर रात में ही हमको ना मार दे, पर कोई नहीं, उसको ज़रूर मारेंगे। आज रात का मिशन है एक chuchundar को मारना, ये तो ज़रूर कंप्लीट होगा और ये मिशन को कंप्लीट करेंगे, ठीक है ना। तो चलिए इंतज़ार करते हैं उसका, किसका, chuchundar का निकलने का। निकलेगा तो ही ना उसको मारेंगे। तो बने रहिए मेरे ब्लॉग में। जोहार। तो सुबह के बज रहे हैं साढ़े चार। तो गुड मॉर्निंग आप सभी को। तो आज रात का जो मिशन था chuchundar मारने का, वो फाइनली हम कंप्लीट कर लिए हैं। तो chuchundar को हम मार दिए हैं। हम्म, तो बहुत ज़्यादा रात तक जागना पड़ा, रात जागते जागते सुबह हो गया। तो आइए दिखाते हैं chuchundar को कहाँ पे मारे हैं। तो ये रहा chuchundar जिसको हम ऐसा मार दिए हैं। ये जो डब्बा सब है ना, इसके अंदर में ऐसे घुस गया था और इसको हम ऐसे दाबे और ये फिर झाड़ू का डंडा है, उसको ज़ोर ज़ोर से उसका मुंडी में, मुंह में मार दिए और उसको हम लहू लुहान इस तरह से कर दिए। तो फाइनली वो मर गया। और अब हम चैन का नींद सोएंगे। नींद भी आ रहा है, इसका चक्कर में हम जाग जाग के मार दिए इसको।